Hello everyone, welcome back to your YouTube channel for creative studies. आज इस सेशन के माध्यम से हम लोग देखेंगे BPSE 144 जिसका नाम है दक्षिण एशिया का परिचय, उसको हम लोग असाइनमेंट के क्वेश्चन को एक्सप्लेन करेंगे। ओके, ये एग्जाम के दृष्टिकोण से भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है, इसलिए इन क्वेश्चन को हमको देखना बेहद ही ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि आप सभी को मैं हर एक सेशन में बताया हूँ कि असाइनमेंट के क्वेश्चंस भी देखने को मिलती है एग्जाम में, और असाइनमेंट के क्वेश्चन जो होती है आपके सिलेबस से ही पूछा जाता है, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो। ठीक है, तो असाइनमेंट के क्वेश्चन को इग्नोर आप ना करें। आप अब तक एग्जाम जितने भी हुए होंगे, आप अपने असाइनमेंट के क्वेश्चंस और जो एग्जाम में पेपर हुए उसके क्वेश्चंस क्वेश्चंस को मिलाइए। ज़रूर है कम से कम दो से तीन क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेगी हूबहू असाइनमेंट के क्वेश्चन से ही। तो इसलिए हम लोग असाइनमेंट के क्वेश्चंस को इग्नोर नहीं करेंगे, और ये इंपॉर्टेंट भी है, सिलेबस का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। जैसे कि आप देखते हैं ये असाइनमेंट क्वेश्चन में हम लोग कुछ क्वेश्चंस को ऑलरेडी कर चुके हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि हम लोग यूनिट वाइज भी कवर किए हैं, और जो भी यूनिट वाइज कवर नहीं किए हैं वो कवर कर लीजिए। उसका एक प्लेलिस्ट बना दिया गया है BPSE 144 important question with answer के नेम से। जैसे कि उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ सबसे ऊपर में मिल जाएगा। उस लिंक से आप सभी जो ना उन सभी सवालों सभी क्लासेस को कर लीजिए। ओके, जैसे कि आज ही इस सेशन में हम लोग पहले देख लेते हैं ऐसे कौन कौन से क्वेश्चंस को कर चुके हैं। जैसे कि टोटल टेन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं असाइनमेंट में। इसमें से हम लोग जो ना जैसे कि एक नंबर दो नंबर नहीं किए अभी, इसमें से आपका जो है ना क्वेश्चंस नंबर थ्री यानी कि शस्त्रकार टू का थ्री नंबर हम लोग कर चुके हैं। जैसे दक्षिण एशिया में मीडिया की भूमिका के बारे में बेहतरीन तरीके से देख चुके हैं, शायद यूनिट फोर या थ्री या फोर में एबव में है, इसको देख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। ठीक है, तो इसको जरूर देखिएगा। और हम लोग एक और क्वेश्चन किए हुए हैं सत श्री थ्री का जो है ना हम लोग फोर नंबर क्वेश्चन को कर चुके हैं, भारत का सर्वोच्च न्यायालय के बारे में देख चुके हैं, यानी कि सभी देशों के बारे में, चीन के बारे में, बांग्लादेश के बारे में, उसके बाद पाकिस्तान के बारे में और भारत के बारे में भी। इसमें देखिए भारत के बारे में पूछा गया था तो भारत के बारे में हम लोग देख चुके हैं। ठीक है ना, तो अब तक हम लोग दो क्वेश्चन को इसमें कवर कर चुके हैं। तो इसको बाकी क्वेश्चन को हम लोग कवर करते हैं। और मैं एक थोड़ा सा मैं बता दूं एग्जाम में क्वेश्चंस कहाँ से मिल रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं। देखिए, आप यदि हर सब्जेक्ट हर सब्जेक्ट के जो कम से कम शस्त्रकार वन और टू कवर कर जा करके जाते हैं ना, कम से कम दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में कवर हो जाएगी। तो इस तरह से हम लोग भी कवर करने की कोशिश करते हैं। इसमें हम लोग पांचों क्वेश्चंस को, पाँच में से एक क्वेश्चन तो हो गया, चार क्वेश्चन अभी का मतलब आज जो है ना इस सेशन में एक क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है शस्त्रकार वन का, ये लॉन्ग है और अच्छा भी क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट भी है, इसको देखेंगे हम लोग। ठीक है, उसके बाद बाकी धीरे धीरे भी हम लोग सारे के सारे कवर कर लेंगे। ओके, आप हमारे साथ जुड़े रहिए। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा, वर्तमान विश्व व्यवस्था में दक्षिण एशिया की भू राजनीतिक महत्व की व्याख्या करें। ये इसको हम लोग देखेंगे आज के सेशन में। चलिए देखते हैं क्या कहता है ये फर्स्ट नंबर क्वेश्चन। इसमें देखिए, यहाँ से देखिए, आप सभी सुनिए मेरी बातों को ध्यानपूर्वक। ठीक है, चलिए यहाँ से देखिए, यहाँ से क्या है, ओके देखिए क्या कहता है इसमें, वर्तमान विश्व व्यवस्था में दक्षिण एशिया के राजनीतिक महत्व की व्याख्या करें। ये वर्तमान समय में जो है, प्रेजेंट टाइम में जो है, यहाँ के विश्व के पूरा वर्ल्ड में किस तरह से उसका सिचुएशन के अनुसार जो है दक्षिण एशिया का राजनीतिक व्यवस्था किस तरह से, राजनीतिक महत्व क्या क्या है, इसके बारे में देखेंगे। इसमें देखिए एक थिंकर हैं, एक विचारक हैं कपल, जिसका नाम है कपलान। ये कपलान जो है दावा करते हैं, यानी वो अपने कथन में कहते हैं कि भारतीय उपमहाद्वीप का दो बड़े राज्य, यह राज्य जो है ना राष्ट्रों से है, देश से है, ठीक है ना, भारत और पाकिस्तान। साथ ही साथ एक छोटा देश जो बांग्लादेश भी इसमें शामिल है, भारत और पाकिस्तान के साथ साथ एक छोटा बांग्लादेश भी शामिल है। कि विभाजन, ये जो भा-, भारत हो गया, पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हुआ, पहले आज़ादी से पहले ये तीनों देश एक ही हुआ करता था। भारत में ही बांग्लादेश पाकिस्तान हुआ करता था। आज़ादी के बाद धीरे धीरे बंटवारा हो गया, वही कहा जा रहा है ये राज्य जो ना आपस में विभा-, विभाजन हो गया, बंटवारा हो गया। वहाँ के राजनीतिक भूगोल में इतिहास का अंतिम शब्द नहीं हो सकता है। वहाँ के जो है ना आपका पा-, भारत हो गया, पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश के राज, जो राजनीतिक जो है उसकी स्थिति, भौगोलिक दशा में कोई ऐतिहासिक अंतिम, अंतिम शब्द नहीं है, उसका कोई अंतिम लास्ट छोर नहीं है। फिर कहा जा रहा है जैसा कि मैंने कहा, यहाँ मैं नहीं कह रहा हूँ, यहाँ मेरे कहने का मतलब है कि कपलान कह रहा है, ठीक है। कपलान का कहना है कि इतिहास मध्य एशियाई पठार और बर्मी जंगलों के बीच कई अलग-अलग स्थानिक विन्यासों का रिकॉर्ड है। ये जो है इतिहास जो है, इतिहास मध्य एशिया का, जैसे दक्षिण एशिया हो गया, मध्य एशिया हो गया, पूरा ए-, एशिया का मध्य भाग में जो है ना वो मध्य, ये जो है इसका ऐतिहासिक मतलब इसके मध्य एशियाई और बर्मी जंगलों में एक जंगल है बर्मी, इन दोनों के बीच में स्थानिक विन्यासों का रिकॉर्ड है, यानी कि भारत और पाकिस्तान, ठीक है। उसके बाद आगे कहा जाता है मुझे लगता है, यानी कि कपलान को लगता है, मुझे नहीं लगता, कपलान को लगता है, ठीक है, यहाँ कहने का वही अर्थ है, कपलान का, कपलान को लगता है एक आम तौर पर मान्य दृष्टिकोण है, एक आम तौर पर बेसिकली जो वहाँ के अप्रोच जो है ना एक सामान्य है, मान्य है, मान्यता दी गई है, ये सही है। जैसे कि मैंने स्वयं व्यक्त किया है, उन्होंने खुद ही इसके बारे में देखा है, व्यक्त किया है, इसके बारे में जाना है, समझा है। अपने कई कर्मचा कर्म कमजोर राज्यों के साथ पूरे दक्षिण एशिया में संस्कृति, भाषा और इसके इलाके की विविधता एक भाषाई ऑस्ट्रियन इन हंगरियन साम्राज्य की याद दिलाती है। देखिए इसमें कहता है ये कपलान का कहने का मतलब ये था कि वो जो ना बहुत सारे देश में जाके जैसे वहाँ की संस्कृति, कल्चर कैसी है, भाषा कैसी, कौन कौन सी भाषाएं बोली जाती है, उसमें से कितने विविधता हैं, क्या क्या विविधताएं हैं, उसके तो बहुत अलग अलग प्रकार की भाषाएँ जो हैं, जैसे कि ये सभी जो है ना आपका वो उन्होंने इससे पहले यानी भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश को जानने से पहले वो उन्होंने ऑस्ट्रेलिया और हंगरी में ये सभी चीज़ें देख चुके थे। तो उसको जो इन सभी देशों में यहाँ की संस्कृति, भाषा, विविधता के बारे में देखने के बाद उसको ऑस्ट्रेलिया और हंगरी की विविधता के बारे में, मतलब वहाँ की साम्राज्य के बारे में याद आ जाती है। किसको? कपलान को। क्योंकि ऑस्ट्रेलिया और हंगरी में भी सेम टू सेम इसी तरह से कल्चर थी, भाषाएँ मतलब अलग अलग प्रकार की थी, तो, तो उसको याद आ गया।
ओके, जो हमेशा विघटन से दूर था, जो यानी इसके जो ना ऑस्ट्रेलिया, हंगरी, ये सभी जो ना विघटन होने से दूर था, दूर रहा करता था कि विघटन ना हो। ये एक आश्चर्य की बात, यह आश्चर्य की बात नहीं होगी यदि दक्षिण एशिया में राजनीतिक परिदृश्य को उसकी विविधता से मेल खाने के लिए पुनर्व्यवस्थित किया गया था। ये हम लोग को आश्चर्य की बात की नहीं है, मतलब कि कुछ ऐसा ही ऐसा बात नहीं है कि दक्षिण एशिया में जो है ना राजनीतिक परिदृश्य, जो दक्षिण एशिया में जो पॉलिटिशियन है, राजनीतिक हैं, उसके जो है उसकी विविधता से मेल खाने के लिए पुनर्स्थापित मतलब कि पुनः दोबारा से फिर से तैयार किया जाना किया गया था। फिर भी प्रथम विश्व युद्ध प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह नाइनटीन फोर्टीन से जो है चरम तनाव तक ऑस्ट्रियो ऑस्ट्रो हंगरियन साम्राज्य अलग नहीं हुआ। ये जो ना ऑस्ट्रिया और हंगरी फर्स्ट प्रथम विश्व युद्ध के समय में भी इन्होंने अलग नहीं हुआ। इसमें जैसे कि पहले ही यहाँ बताया चुका कि ये विघटन से कद, एक कदम दूर रहते थे, ठीक है, यानी कि ये प्रथम विश्व युद्ध में भी इन्होंने अलग नहीं हुआ। ओके, ऑस्ट्रेलिया और हंगरी अलग नहीं हुआ। जब तक यह चलना चलता रहा, इसने मध्य यूरोप में एक उदार राजनीतिक और राजनीतिक और आर्थिक स्थान प्रदान किया। जब तक ये दोनों में मित्रताएं बनी रही तब तक ये मध्य यूरोप में जो है ना उदार उदार राजनीतिक और आर्थिक स्थान पर हम लोग को दोनों जुड़े रहे, बने रहे। उसके बाद जिसके पतन ने एक शून्य छोड़ दिया जो बहुत खराब चीज़ों से भरा था। ये दोनों के पत इस जो है उदारवादी हो गया, आर्थिक स्थान, ये सब जो जिसमें पतन होने लगा उसमें कुछ नहीं छोड़ा, शून्य छोड़ दिया। ओके, उसके बाद बीसवीं सदी के अधिकांश समय के लिए, ये इन्होंने बीसवीं सदी के अधिकांश समय के लिए जाना जाता है, ठीक है। इसी तरह आधुनिक भू राजनीतिक भू राजनीति की यथास्थिति को देखते हुए, इस तथ्य को देखते हुए कि भारत और पाकिस्तान जैसे देशों के अभिजात वर्ग अपने राज्यों के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है, ये संभावना नहीं है कि एक बड़े झटके के अलावा कुछ भी इन राज्यों को विघटित कर देगा, अलगाव का अनुभव करेगा या बदल जाएगा उनके प्रदेश। यानी कपलान का माध्यम से कहा जाता था कि ये भारत और पाकिस्तान की जो इस यहाँ की राजनीतिक स्थिति है, यहाँ की स्थिति यथास्थिति सिचुएशन के जैसी है, उसको देखते हुए उन्होंने ये कहते हैं कि भारत और पाकिस्तान जैसे देशों में जो ना अभिजात वर्ग मतलब छोटे छोटे जात हैं, अलग अलग प्रकार के जात हैं, भाषाएँ हैं, तो उसको देखते हुए इन्होंने पूरी तरह से प्रतिबंध मतलब राज्यों के लिए पूरी तरह से प्रतिबंध कर दिया है। ओके, और ये संभावना नहीं है, यानी कि ये होप नहीं है कि फ्यूचर में ऐसा हो। ओके, उसके बाद बड़े झटके बड़े झटके के साथ जो है राज्यों का विघटित कर देगा, ये सब होप नहीं है कि ऐसा भी हो सकता है कि विघटित ना हो, हो सकता है कि ये भी विघटित भी हो, तो इसमें कोई मतलब फिक्स नहीं है। अलगाव का अनुभव करेगा या बदल जाएगा, ये जो है ना ये संभावना नहीं है कि आगे चलकर ये उसमें बदलाव करेगा। यहाँ की जैसे कि सिचुएशन है, जैसी भाषाएँ हैं, जैसी धार्मिक स्थिति है, तो उसमें बदलाव करेगा या बदल जाएगा। ओके, ये कहा जा रहा है अब कपलान के माध्यम से। ये भारत में विशेष रूप से सच है, ये भारत में विशेष रूप से सच है। जो कपलान के जो सोचते हैं, जो देखते हैं, वो जो है ना विशेष रूप से भारत में ये सभी चीज़ें सच हैं, जो बाधाओं के बावजूद काफ़ी स्थिर बना हुआ है। कपलान यह इंगित करने में सही है कि भारत कुछ ऐतिहासिक अनुरूपता के साथ एक निर्माण है। यानी कपलान जो है यह इशारा करता है, ये समझाता है कि भारत जो है ना कुछ ऐतिहासिक अनुरूपता के साथ एक निर्माण है। अनुरूपता मतलब समानता के साथ जुड़ा हुआ है। भारत जो है कुछ बहुत कुछ ऐतिहासिक समानता के साथ जो निर्माण है उसका निर्माण होता है। ओके, उसके बाद विशेष रूप से इस तथ्य के प्रकाश में में कि आज के उत्तरी भाग, उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत के बीच स्थलाकृत कभी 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 विभाजित होती थी। ये जो है विशेष तौर पर, खास तौर पर जो है इस तथ्य पर प्रकाश डाला हुआ है, कपलान के द्वारा ये प्रकाश डाला, इस पर उजागर किया, इस पर हाईलाइट किया कि आज के जो उत्तरी भारत हैं और दक्षिणी भारत हैं उनके बीच जो होती है वो स्थलाकृति वहाँ के स्थल के अनुसार वहाँ विभाजित होती है। यानी पहले जो कपलान के अनुसार, कपलान के टाइम में ही उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत में ये स्थल के अनुसार उसकी विभाजित होती थी। उत्तरी और दक्षिणी एशिया, उत्तरी और दक्षिणी दक्षिणी एशिया के बीच सांस्कृतिक विभाजन शायद महाद्वीप पर सबसे लंबा और सबसे अधिक दिखाई देने वाला है। ये जो भारत में जो है, भारत देश जो है ये दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा और सबसे अधिक दिखाई देने वाला जो यहाँ की सांस्कृतिक विभाजन है। यहाँ आप देख सकते हो कितनी सारी सांस्कृतिक हैं, धार्मिक हैं, ये सभी बदलाव हैं, ठीक है। तो इसके बारे में कहा जा रहा है। इसके बावजूद उत्तर और दक्षिण भारत के बीच आज जो भौतिक और धार्मिक संबंध मौजूद है वे देश को क्रियाशील बनाते हैं। देखिए वही कहा जा रहा है, जैसे धार्मिक हो गया, उसका धार्मिक संबंध किस तरह से भौतिक स्थिति जैसी है ये भारत में, उसका भारत के दक्षिणी भाग में और उत्तरी भाग में, तो उसके बारे में देश को क्रियाशील बनाते हैं, पावरफुल बनाते हैं, उसके बारे में प्रोग्रेस करवाते हैं, यानी क्रियाशील बनाते हैं कि एक्टिव बनवाते हैं। दूसरी ओर वह भी सही ढंग से इंगित करता है कि संपूर्ण उत्तरी दक्षिणी एशिया अक्सर एक एकल सांस्कृतिक और राजनीतिक इकाई थी। ये जो है कपलान जो है दूसरी माध्यम से कहता है, दूसरी ओर इशारा करके कहता है कि ये पूरे पूरे दक्षिण एशिया, ठीक है, पूरे उत्तर दक्षिण एशिया दोनों जो है उत्तर दक्षिण एशिया अक्सर अक्सर रेगुलर जो एकल सांस्कृतिक और राजनीतिक इकाई थी। ओके, जिसे हाल ही में पाकिस्तान और बांग्लादेश और नेपाल के निर्माण के लिए विभाजित किया गया था। जैसे जैसे पहले भी बताया कि हाल ही में जो मतलब ये पा, पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हुआ, भारत जो है एक ही हुआ करता था, तो इसके निर्माण में विभाजित हो गया। उसके बाद यह उत्तरी क्षेत्र एक उल्टा यू के आकार का है। इसका जो उत्तरी क्षेत्र जो है दक्षिण एशिया का उत्तरी क्षेत्र जो है उल्टा यू के आकार का है, उसकी आकृति जो है यू के आकार की है, जिसमें सिंधु और गंगा नदी की घाटियां हैं। यहाँ पे सिंधु नदी और गंगा घाटी, गंगा नदी की घाटी है और इसे ऐतिहासिक रूप से हिंदुस्तान और आर्यावर्त कहा जाता था। जैसे कि आप सभी जानते हैं भारत का जो ना और भी अनेक नाम है, जैसे इंडिया, भारत, भारत हिंदुस्तान, उसी तरह आर्यावर्त भी था। ओके, आर्यावर्त समझिए। उसके बाद इस क्षेत्र का विभाजन दक्षिण एशिया के राजनीतिक भूगोल के कृत्रिमता की भावना देता है। ये जो है दक्षिण, ये क्षेत्र जैसे विभाजन हुआ, भारत, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, ये सभी जैसे विभाजन हुआ, ये जो है ना दक्षिण एशिया की राजनीतिक जो है ना उसकी उसकी भूगोल के बारे में, कृत्रिमता के बारे में बारे में यानी भावना देता है, बिलीव, ठीक है। इसके मजबूत ऐतिहासिक और सांस्कृतिक कारण भी हैं। ये सभी के जो है ना ऐतिहासिक और सांस्कृतिक कारण भी हैं। इसमें जो है ऐतिहासिक मतलब हिस्ट्री, हिस्टोरिकल और उसके बाद कल्चर कारण भी हैं, ठीक है।
कि मेरा मानना है, यानी कपलान का मानना है कि कपलान भूगोल पर भूगोल पर अपने मैक्रोस्कोपिक फोकस पर पर्याप्त जोर नहीं देते हैं। मैक्रोस्कोपिक वो है फोकस होते हैं जिसमें मतलब सूक्ष्म से सूक्ष्म चीज़ों को अच्छी तरीके से देख सकते हैं, ठीक है, वो उस पर वो जोर नहीं देते हैं। लेकिन उनका समग्र बिंदु मान्य है, वो भी जो भी बिंदु देंगे वो समग्र सभी बिंदु जो है ना वो मान्य है, सभी सही है। दक्षिण एशिया का वर्तमान राजनीतिक विन्यास ब्रिटिश कार्रवाइयों का उत्पाद है। दक्षिण एशिया का जो है वर्तमान समय में उसकी राजनीतिक विन्यास काफ़ी ब्रिटिशों के साथ उत्पाद है और हम ये नहीं मान सकते हैं कि विशेष ब्रिटिश वर्तमान हमेशा के लिए रहेगा। ओके, उसके बाद आगे कहा जाता है ये पाकिस्तान में विशेष रूप से सच है। ये सभी जो घटनाएं हैं, जो सिचुएशन है, जो बातें हैं जो कपलान के माध्यम से कहा गया था, वो सब जो है ना पाकिस्तान में एक विशेष रूप से एक सच माना सच है। उसके बाद कहा जाता है क्षेत्र के इतिहास और भूगोल की विस्तृत समझ के बिना यह भी स्पष्ट है कि पाकिस्तान कई आंतरिक कारणों से अस्थिर देश है। इसके माध्यम से समझ सकते हैं क्षेत्र के इतिहास, वहाँ के इतिहास जो जो कि वहाँ की जगहों के इतिहास के बारे में, उसका भौगोलिक दशा के बारे में हम लोग समझ सकते हैं। वहाँ की जो पाकिस्तान की जो है आंतरिक आंतरिक कारण जो वहाँ के पर्सनली कारण है, पाकिस्तान के जो भी कारण है वो अस्थिर है, अस्थिर नहीं है, ठीक है। उसके बाद हालांकि यह भू राजनीतिक दृष्टिकोण से भी और सुरक्षित है। यहाँ के जो है ना पाकिस्तान जो है वहाँ की भू राजनीति के, वहाँ की अपने क्षेत्रों के राजनीति से भी वो सही नहीं है और सुरक्षित है, खतरा खतरामंद है। भारत और इंडोनेशिया जैसे अन्य विशाल बहुजातीय देशों के विपरीत पाकिस्तान ने राज्य निर्माण और आर्थिक विकास के रास्ते में अपेक्षाकृत कम कम काम किया है। ये जो है भारत और इंडोनेशिया जैसे विशाल बहुजाति, यहाँ पे इंडोनेशिया में हो गया, भारत में हो गया, बहुत प्रकार की जातियाँ हैं। ये जो है ना इसके अलावा इसके उल्टा जो है पाकिस्तान ने नए राज्यों का निर्माण करवाने की नए निर्माण नए राज्यों का निर्माण हो गया आर्थिक विकास के रास्ते में, ये सब जो ना कम काम किए, नए नए राज्यों का कम मतलब राष्ट्रों पर ध्यान देना कम किए, आर्थिक विकास पर कम ध्यान दिए। ओके, उन्होंने तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग समझ सकते हैं बदला लेने पर हम ही हैं सवा शेर, इस सब पे फोकस किया था, जो दो, दोनों देशों के प्रतिकूल इतिहास और भूगोल में मदद कर सकते हैं। हालांकि पाकिस्तान को अक्सर एक मानव निर्मित इकाई के रूप में देखा जाता है। ये जो है पाकिस्तान को अक्सर एक मानव मानव निर्मित के रूप में हम लोग देख सकते हैं, मानव की तरह हम लोग देख सकते हैं। कपलान बताते हैं कि हमेशा ऐसा नहीं होता है। ये जो जो पाकिस्तान एनी टाइम मतलब माइंड उस बदलते रहता है, कभी दोस्ती करना चाहता है तो कभी दुश्मनी करना चाहता है, तो जब मन होता है तब वो सब पता नहीं जो ना सब वो सब का उल्टा ही है सब कुछ, समझ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कहा जाता है यहाँ पे जबकि अक्सर उत्तर भारत में मुख्य संस्कृति या राज्य का हिस्सा होता है। ओके, उपमहाद्वीप के उत्तरी पश्चिमी हिस्से का लंबे समय के से एक अलग और विशिष्ट राजनीतिक और सांस्कृतिक इकाई रहा है। ये जो है अक्सर जो है उत्तर भारत में, जैसे अपना भारत में यहाँ की संस्कृति, यहाँ के राज्य का राजनीति और कल्चर, ये सब जो है ना इतिहास रहा है, इस सभी के बारे में इतिहास रहा, सब पूर्वजों से ही चलते आ रहा है, क्योंकि इस क्षेत्र में मुख्य प्रवेश बिंदु के रूप में इसका स्थान है। क्योंकि यहाँ के जो ना राजनीति हो गया, कल्चर हो गया, धार्मिक हो गया, सभी चीज़ों का इसमें जो ना ऐतिहासिक क्षेत्र दिया हुआ, इसका स्थान दिया गया है सभी का महत्वपूर्ण है रूप से, ठीक है। ये दक्षिण एशिया का क्षेत्र था जो अक्सर ईरान और मध्य एशिया में उत्पन्न होने वाले साम्राज्यों द्वारा शासित था। ये जो है दक्षिण एशिया का क्षेत्र हुआ करता था जो ईरान, ईरान और मध्य एशिया के शासन से उत्पन्न होने वाले साम्राज्यों द्वारा, मतलब ये ईरान और दक्षिण एशिया में जो भी उत्पन्न होते थे उससे द्वारा ये सब लोग शासित हुआ करता था। ओके, फिर भी इसके बावजूद यह शायद ही कभी अपनी इकाई के रूप में अस्तित्व में है। ये पाकिस्तान के बारे में कहा जा रहा है कि वो जो इसके बावजूद जो है जैसे ईरान हो गया, मध्य एशिया में जो है जो भी साम्राज्य हुआ करता उससे शासित होते थे। इसके अलावा जो है वो खुद से जो है ना वो कभी भी अपने इकाई के रूप में अस्तित्व में नहीं आई। जैसे आधुनिक पाकिस्तान या तो किसी फारसी या मध्य एशियाई राज्य के पूर्वी हिस्से के रूप में या किसी उत्तर भारतीय राज्य के पश्चिमी हिस्से के रूप में मौजूद है। ओके, पाकिस्तान के जातीय समूह बिना किसी स्पष्ट विभाजन के अफगानिस्तान और भारत में संक्रमण करते हैं। पाकिस्तान जो है वहाँ के जातीय समूह के बिना ही किसी भी, किसी भी तरीके से विभाजन के लिए अफगानिस्तान हो गया और पाकिस्तान से संक्रमण करते हैं। मतलब आप कभी पाकिस्तान से संक्रमण करते हैं, अफगानिस्तान से करते हैं, तो कभी भारत के साथ संक्रमण करते हैं, जिससे पाकिस्तान के लिए एक सुसंगत अलग इकाई के रूप में कार्य करना मुश्किल हो जाता है, जिससे कि पाकिस्तान जो है वो अपने लिए कोई अलग रूप से अलग तरीके से काम करने के लिए उसके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। खासकर अगर किसी सरकार अक्षम है, जबकि कोई सरकार जो है ना उसमें सही तरीके से साथ नहीं देता है तो वो अक्षम होते हैं, ठीक है, वो उस पर है। उसके बाद पाकिस्तान की सरहदों को धुंधला धुंधला करने के लिए सिर्फ एक डिस्टर्बेंस की ज़रूरत होती है। वो पाकिस्तान के जो भी पाकिस्तान के जो सरहद होते हैं, जो भी कार्य होते हैं, उसको सिर्फ हम लोग धुंधला कर देंगे तो वो डिस्टर्ब हो जाएंगे, यानी कि ब्लर कर देंगे तो थोड़ी सी ही डिस्टर्ब करेंगे तो वो डिस्टर्बेंस जरूर होती है उसके साथ। जैसे कि कपलान का तर्क है ये वास्तव में पाकिस्तान की पश्चिमी सीमा पर होने लगा है। ये सभी जो है वे पाकिस्तान की पश्चिमी, पाकिस्तान देश के जो पश्चिमी क्षेत्र हैं उस पर होने लगा है। कपलान लिखते हैं, अफगानिस्तान से पाकिस्तान का वास्तविक अलगाव दिसंबर उन्नीस सौ नवासी नाइनटीन सेवेंटी नाइन में सोवियत आक्रमण के साथ कुछ हद तक समाप्त होना शुरू हुआ। ये जो है कपलान के कपलान बताते हैं कि अफगानिस्तान से पाकिस्तान का वास्तविक अलगाव, यानी कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान जैसे धीरे धीरे में विभाजन होने लगा, वो कब हुआ? दिसंबर नाइनटीन सेवेंटी नाइन में। ये कब हुआ? उस समय जो है ना सोवियत, सोवियत संघ में उसका तो आक्रमण हुआ था, उसमें जो है ना ये दोनों अलग अलग होने लगे थे, बंटवारा होना शुरू हो गया था, जिससे खैबर और अन्य दर्रे से एक शरणार्थी पलायन को प्रवलित करते हैं किया, जिसने पाकिस्तानी राजनीति को बाधित किया और सीमा को और कम करने का काम किया। ठीक है, यहाँ पे जो है ना आपका दर्रे क्या होते हैं, खैबर, खैबर जो है दर्रा का नाम है, और अन्य दर्रे खैबर के साथ साथ अन्य दर्रे। देखिए दर्रा क्या होता है, दर्रा जैसे कि ये पहाड़ है, ये भी पहाड़ है, इन इनके बीच जो जो रास्ता है उसको दर्रे कहते हैं, ठीक है ना।
ओके, तो यही दर्रों के बीच में है। ओके, उसके बाद कहा जाता है आगे, आप कपलान कपलान से सहमत हैं या नहीं, यानी कपलान जो भी बातें पाकिस्तान के बारे में, भारत के बारे में बताया है वो उससे आप सहमत हैं, उसके जो जो कह रहे हैं वो सही है या नहीं है, इसके बारे में कहा जा रहा है। उनकी अंतर्दृष्टि बहुत ही दिलचस्प है, उनकी जो बातें हैं वो बहुत ही दिलचस्प है, इंटरेस्टिंग है, और विश्लेषकों को उनके दृष्टिकोण पर गंभीरता से विचार करना चाहिए। जो भी विश्लेषक हैं, विचारक हैं, थिंकर हैं, विचार विद्वान हैं, उनकी बातों पर गंभीरता रूप से हम लोग को देखना चाहिए। ठीक है, यद्यपि उनकी अंतर्दृष्टि सम्मान दिशा को समझने के लिए आमतौर पर लागू विधि विधान प्रदान करता है। भू राजनीति एक राज्य ले सकती है, उनके पास राज्यों के भविष्य को निर्धारित करने या भविष्यवाणी करने की शक्ति नहीं है। ये जो है कोई भी हो, चाहे आप ही हो, हमें ही हो, कोई विदेश हो, वो फ्यूचर के बारे में कैसे जान सकता है? ये यहाँ की स्थिति जो है ना, यहाँ भू राजनीतिक व्यवस्था अलग हो सकती है, बंटवारा हो सकती है या नहीं हो सकती है, तो इसके बारे में कहा जाता है। ओके, भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के भविष्य की सीमाएँ किस दिशा में ले सकती है। उसके बाद वास्तव में कोई भी विधि इस जानकारी को प्रदान या भविष्यवाणी नहीं कर सकती। जैसे मैंने बताया, कोई भी भविष्यवाणी कैसे कर सकते हैं कि भारत और पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच ये होने वाला, वो होने वाला है, मित्रता होने वाली है, दुश्मनी होने वाली है, विभाजन होने वाली है, ये सभी चीज़ें हैं। ओके, तो उसके बारे में कहा जाता है ये भविष्यवाणी नहीं कर सकती है। इन उन, उन प्रकार की भविष्यवाणियों के लिए कपलान के अनुसार किसी को शेक्सपियरियन पद्धति का उपयोग करना चाहिए जो किसी विशिष्ट सूत्र पर काम नहीं करता और मानव प्रकृति और मानव सरकारों के में अंतर्दृष्टि अंतर्दृष्टि पर आधारित होते हैं। ठीक है, तो ये सभी चीज़ें हैं। जैसे कि एक नंबर फर्स्ट नंबर क्वेश्चन को हम लोग पूरा हो गया। अब सेकंड नंबर क्वेश्चन जो हम लोग नेक्स्ट सेशन में करेंगे। ओके, तो आज के सेशन में ये फर्स्ट क्वेश्चन है और आप सभी जो एक बार फिर से रिवीजन कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए। ओके ना, तो आज के सेशन में बस एक ही सवाल को हम लोग देखें और ये लॉन्ग भी था और ये क्वेश्चन आने की संभावनाएं हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग बहुत ही जल्द करेंगे। जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा, दक्षिण एशिया में बाह्य शक्तियों की भूमिका की व्याख्या कीजिए। दक्षिण एशिया जैसे हैं उसमें जो बाहर बाहरी शक्ति जो होती है उसकी भूमिका के बारे में कहा जाएगा। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको भी हम लोग देखेंगे नेक्स्ट सेशन में। ओके, तो हम लोग इस सभी सवालों को देखने की जल्दी से जल्दी हम लोग कोशिश करेंगे और बहुत ही जल्द नेक्स्ट क्वेश्चन भी अपलोड हो जाएगी। आप सभी हमारे साथ जुड़े रहिए। जो भी चैनल में न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा जाकि ताकि जैसे भी नेक्स्ट क्वेश्चन अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, और वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, कमेंट के मैसेज में जो भी डाउट हो पूछिए और उसके बाद अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू।